उत्तरप्रदेश के सुल्टानपूर जिलेक सदर जैसिंगपूर के पूर्व सपा विधायत अरुनवर्मा के नेतरतव में विबिन्न मुद्दो को लेकर सपाईयों ने धरना परदर्शन किया साथी राज्येपाल को संबोधित 16 उत्रिय ग्यापन उपजिला अधिकारी को सुपा धरना परदर्शन के दोरान सपाईयों ने गगन भेदी नारों से आवाज बुलन कर जनता को जागरू करने का काम किया गौर तलब हो कि सपा के राश्ट्रिय अध्यक्ष अखिलेश याद पूर विधायक अरुण वर्म, विधानसभा अध्यक्ष होसिला यादव, जिला महिला अध्यक्ष शार्दा यादव, जिला सर्चिफ गौतम वर्मा, भानमती बेगम ओम प्रकाश सिंग, विधानसभा प्रभारी उपाध्यक्ष राम मूरत निशाथ, आदी नेताओं के सा कारेकरताओं का हुजूं बाग के तैसीन भी ओर रवाना हुआ, लाल टोपी लगाए और चंडा बैनर तक्षी लेकर जब सपाई सड़क पर मिकले तो पूरा माहल सपा में हो गया, तैसीन पर इसर में पहुँचकर विधायक अरुण वर्मा के नितरतब में सपाईग्यों अरुण वर्मा ने कहा कि सरकार किसान विरोधी है, छात्र विरोधी है, नौजवान विरोधी है, महंगाई, कानून व्यवस्ता, सब पेल हो चुकी है, आदी मुद्धों पर राजेपाल को संबोधित ग्यापंग उपजिला अधिकारी को सौंप्तु किन मुद्धों को ले अध्या स्थानिया मुद्धा खेल नौजवान मुद्धा ऑपनुन दुकान वर्मा पर रहे हैं, पहस्अंगे हमोविकम मुद्धों से благодар क्यों विरोधी से आध耳ेकाई मद्धाई को और जो स्थानिया मुद्धन हमारा में में मुद्धा, जो इस विदानस्भाइमें अस आज हम लोग अस्थानी मुद्र को लेके चाहाई एक क्राइन ब्योस्ता को लेके हो चाहाई जो अपने इस जैसिंग को विधान सवाथ छेत्र में जो सोवेड का हॉस्पिटल हो जो राजकी आई किया कॉलेज जिसका निजीकरण सरकार ने करने जा रही जो कर दिया है निजी नहीं पूरी होगी आगे हम चलके हम लोग सड़क पे धन्ना प्रतसन करने का काम करेंगे यह अभी सरकान में किस्कों के लिए विद्यक पारित किया है इसको लेकर क्या करना चाहिए यह विद्यक लाने से आप समझ लिए पूजी पत्यों सीधा फाइदा होगा वह आप लो